रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आपने यह कहावत तो ज़रूर सुनी होगी कि देने वाला जब भी देता है छप्पर फाड़ कर देता है। और दोस्तों, ऐसा ही अब होने वाला है कुछ राशि वालों के साथ जून के महीने में। जी हाँ जी हाँ, आपने एकदम सही सुना। आपको बता दें कि आने वाले जून के महीने में भगवान शनिदेव की खास कृपा होने वाली है कुछ विशेष राशि वालों के ऊपर। और यदि आप भी यह जानना चाहते हैं कि यदि आपकी राशि इसमें है या नहीं, तो आप इस video को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक ज़रूर देखें। इसके साथ ही साथ video को एक लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट सेक्शन में जय शनिदेव ज़रूर लिख दें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले जून के महीने में भगवान शनिदेव की कुछ विशेष राशि वालों के ऊपर खास कृपा होने वाली है। और दोस्तों, यह जो राशियां हैं वह अब मालामाल होने वाली हैं। इन राशि वाले लोगों को जून के महीने में अपने जीवन में कुछ ऐसे बदलाव देखने को मिलेंगे जो हर किसी के जीवन में नहीं आते और ऐसे बदलाव बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको हम बताना चाहेंगे कि साल 2021 का छठवां महीना यानी कि जून के महीने में कई ग्रह अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं। जी हाँ, बता दें कि मई महीने के साथ साथ इस साल के बीते कुछ महीने हम सभी के लिए काफ़ी चुनौतीपूर्ण रहे हैं। ऐसे में दोस्तों, ज्योतिष की माने तो जून के महीने में कई ग्रहों के राशि परिवर्तन से ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इस महीने कोरोना महामारी से हम सभी को निजात मिलने वाली है। दोस्तों, यहाँ पर आपको हम बता दें कि जून महीने में मंगल, बुध, सूर्य, शुक्र और बृहस्पति ग्रह अपनी अपनी चाल बदलने वाले हैं। महीने की शुरुआत में ही यानी 2 जून को मंगल ग्रह मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। इसके बाद बुध ग्रह 3 जून को वृषभ राशि में वक्री गति शुरू करेंगे। 15 जून को ग्रहों के राजा सूर्य वृषभ से निकलकर मिथुन राशि में गोचर करेंगे। वहीं दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति 20 जून को कुंभ राशि में वक्री गोचर करेंगे। 22 तारीख को शुक्र ग्रह मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में गोचर करेंगे। दोस्तों, इन सभी ग्रह गोचर के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि आप लोगों के लिए यह जून का महीना काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली और महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले आपको हम बता दें कि इस महीने आपको कोई भी गंभीर स्वास्थ्य संबंधी परेशानी नहीं देखने को मिलेगी। जी हाँ, मैं जानता हूँ कि आप इन दिनों में अपने स्वास्थ्य को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं और बहुत ज़्यादा चिंतित हैं, लेकिन दोस्तों आप लोग निश्चिंत हो जाइए क्योंकि जून के महीने में आप लोगों को कोई भी बड़ी स्वास्थ्य संबंधी परेशानी देखने को नहीं मिलने वाली। इसी के साथ दोस्तों, जिन राशि वालों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं उन्हें जून के महीने में नौकरी और बिजनेस के क्षेत्र में काफ़ी सुखद परिणाम मिलते नजर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अपनी मेहनत और परिश्रम के दम पर अपने कार्य क्षेत्र और व्यवसाय में एक बार फिर से उन्नति कर सकेंगे। लॉकडाउन के चलते कार्य क्षेत्र व्यवसाय में जो जो रुकावटें आपको अभी तक देखने को मिली थी वह सब रुकावटें अब खत्म होने जा रही हैं। जी हाँ, बता दें कि जल्द ही आप पहले की ही तरह व्यवसाय से जुड़ पाएंगे और धन प्राप्त करने की दिशा में आप लोग आगे बढ़ने वाली हैं। दोस्तों, इस दौरान किस्मत का भी भरपूर साथ आप लोगों को मिलने वाला है। इसके साथ ही साथ आप लोग इस दौरान किसी नई परियोजना में, कुछ नए क्षेत्रों में भी आप निवेश कर सकते हैं, जिसका कि परिणाम आपको जल्द ही मिलने वाला है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि देवगुरु बृहस्पति की स्थिति के चलते इस महीने आपके जीवन में बड़े परिवर्तन होकर रहेंगे और दोस्तों निश्चित तौर पर इस दौरान आपका आर्थिक पक्ष बेहतर रहेगा। शेयर बाजार में निवेश से इस दौरान आपको मुनाफा अवश्य देखने को मिलेगा। हालांकि जो लोग नौकरी को लेकर चिंतित हैं, ऐसे लोग चिंता करना छोड़ दीजिए, क्योंकि दोस्तों आप जिस जगह पर कार्य कर रहे हैं वहां पर अपनी नौकरी बचाने में तो आप लोग कामयाब रहेंगे ही, साथ ही में आपको धन भी प्राप्त होगा। जो लोग करियर के पहले पायदान पर खड़े हुए हैं उन लोगों के लिए भी यह समय महत्वपूर्ण साबित होने वाला है।
क्योंकि दोस्तों, आप लोग जिस जगह नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, उस जगह पर आपको कार्य करने का एक बड़ा अवसर भी प्राप्त होगा, जिसके चलते आपकी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत भी होगी। दोस्तों, धन को लेकर समस्या का भी इस दौरान आपका समाधान होगा, जिसके चलते इस दौरान पारिवारिक स्थितियों में भी खुशियों का माहौल इस दौरान बना हुआ रहेगा। हाँ दोस्तों, एक बात ज़रूर है कि राहु ग्रह की स्थिति के कारण आपको कड़ी मेहनत इस महीने भी करनी पड़ेगी। शुक्र ग्रह की स्थिति बता रही है कि व्यापार और व्यवसाय से जुड़े हुए लोगों को इस दौरान भारी धन लाभ होने वाला है। अपने व्यापारिक और कार्य क्षेत्र से आप इस दौरान काफ़ी ज़्यादा अधिक धन आप कमा पाएंगे। नई परियोजनाओं में कार्य करने का भी आपको मौका मिलेगा। दोस्तों, बता दें कि रुके हुए आपके सभी कार्य एक बार फिर से पूरे होंगे। आयात निर्यात के कार्य एक बार फिर से शुरू होने से आपकी किस्मत की गाड़ी एक बार फिर से पटरी पर दौड़ती चली, दौड़ती हुई नजर आएगी। इसी के साथ इस दौरान आप अपने विरोधियों को भी एक बार फिर से परास्त करने में कामयाब रहेंगे, जिसका कि सीधा लाभ आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, यकीन मानिए कि जब मनुष्य का भाग्य चमकता है तो नसीब बदलने में देर नहीं लगती। इसीलिए जो लोग शिक्षा को लेकर परेशान हैं, उनकी अब सारी चिंताएं जल्द ही दूर होंगी। सरकार की ओर से कोई बड़ा ऐलान होगा, जिसके चलते आप अपनी शिक्षा को आगे बढ़ाने में सफल रहेंगे। शिक्षा के परिणाम भी आपके अनुकूल रहने से आपका उच्च शिक्षा का सपना भी एक बार फिर से पूर्ण होगा। दोस्तों, आपको उच्च संस्थाओं में दाखिला मिल ही जाएगा, जिसकी वजह से आप लोग ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करने की ओर आगे बढ़ जाएंगे। दोस्तों, इतना ही नहीं, जो लोग शिक्षा उत्तीर्ण कर चुके हैं उनके लिए भी धन वृद्धि के संकेत इस दौरान मिल रहे हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि वक्री शनि के चलते अपनी स्वास्थ्य को लेकर आप इस दौरान कोई भी लापरवाही बिल्कुल भी ना करें और सचेत रहें। इस दौरान अनावश्यक खर्चों से आपको बचना होगा और बिना लाभ के यात्रा से भी आपको इस दौरान परहेज करना होगा। बता दें कि इस दौरान जो लोग अविवाहित हैं और सिंगल हैं और किसी खास के इंतज़ार में अपनी पलकें बिछाए हुए हैं, तो दोस्तों उनका इंतज़ार अब जल्द ही समाप्त होने वाला है। जी हाँ, बता दें कि आपके जीवन में इस दौरान कोई प्यारे से साथी का आगमन होगा, जिसके साथ आप अपनी ज़िंदगी के हसीन लम्हे बिता पाएंगे।
जो लोग रोमांटिक लाइफ में सुनहरे ख्वाब देख रहे थे, उनकी सभी इच्छाएं अब पूर्ण होंगी। आपके विवाहित जीवन में आपको इस दौरान खुशियां मिलेंगी। संतान प्राप्ति की इच्छा भी आपकी एकदम से पूर्ण होगी। दोस्तों, कुल मिलाकर किसी भी नकारात्मक सोच और नकारात्मक व्यक्तियों से आप एकदम दूर रहें और जितना हो सके आप लोग सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। इससे आप लोगों को लाभ अवश्य ही प्राप्त होगा। दोस्तों, अब चलिए आपको हम बताते हैं कि आखिर वह राशियां कौन सी हैं जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आपको बता दें कि वह राशियां हैं मेष राशि, मकर राशि, मिथुन राशि, तुला राशि, कन्या राशि, कुंभ राशि और मीन राशि। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिख दें और video को लाइक और शेयर अवश्य कर दें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।